महाकवी एरुचन रचीत मलयालम रामायन के कुछ छंद सुनना अपने आप में अद्भूत है किरला के कई महत्वपून कलाकारों ने भी अपनी भव्य प्रस्तूतियां से मन मो लिया किरला वास्चियों ने बहां कला संस्कृति और अध्यात्म का ऐसा वाताण बना दिया जैसे पुरा किरला ही अवदपूरी है साथियों आजहादी के अमरितकान में भारत को विक्सित राष्ट बनाने में देश के हर राज्य की अपनी भूमी का है भारत जब सम्रद्ध था जब ग्लोबल जीडीपी में हमारी भागिदारी बहुत बड़ी थी तब हमारी ताकत हमारे पौर्ट से हमारे पौर्ट सिटीज थे आज जब भारत फिर से ग्लोबल ट्रेड का एक बड़ा केंदर बन रहा है तब हम फिर से अपनी शमुद्र शक्ती को बढ़ाने में जूटे हैं इसके लिए केंदर सरकार समुद्र केनारे बसे कोच्ची जैसे शहरों का सामर्थ और बढ़ाने में जूटी है हम यहां के पौर्ट की कैपसिटी को बढ़ाने पर काम कर रहे हैं पौर्ट इंफ्रासेक्टर पर निवेश कर रहे हैं सागर माला परियोजना के तहट पौर्ट की कनेक्टिविटी बढ़ाई जा रही है साथियों आज यहां देश को अपना सबसे बड़ा ड्राइड डॉग मिला है इसके अलावा आज शिप बिल्डिंग शिप रिपेरिंग और लपीजी इंपोर्ट टर्मिनल इंफ्रासेक्टर का भी लोकारपन हुआ है यह सुविधाएं केरला और भारत के इस दक्षिनिक छेत्र के विकास को गती देंगे मेडिन इंडिया, हैरक्राप करियर, आइनेस विकरांद के निर्मान का एतियासी गवरव कोच्ची शिप्याड के पास है, इन नई सुविधाओं से शिप्याड की केपेसिटी कई गुणा बढ़ जाएगी मैं करला के निवासियों को इन सुविधाओं के लिए बदाई देता हूँ साथियों, पॉर्ट, शिपिंग और इन लेंड वाटर वेट के सेक्टर में इज अप डूइंग बिजनेस बढाने के लिए पिछले दस वर्सों में केंद्र सरकार द्वारा अनेक रिफॉर्म्स किये गए है इससे पॉर्ट में अधिक इन्वेस्टमेंट आया है और जादा एंप्लोईमेंट जनरेट हुआ है इन्डियन स्वीफेरर्स उससे जुड़े जो नियम थे उसमें किये गए रिफॉर्म्स की वज़े से पिछले दस साल में इन्डियन स्वीफेरर्स की संख्या में एक सो चालीस परसंट की वृद्धी हुई है देश के भीतर वाटर वे के उप्योग से अब पैसेंजर और कार्गो ट्रांस्पोर्ट में नई तेजी आई है साथियों जब सबका प्रयास होता है तो परणाम और बहतर मिलते हैं बीते दस वर्षों में हमारे पॉर्ट्स ने डबल डिजिट एन्यूल ग्रोध हासिल की है दस वर्ष पहले तक हमारे पॉर्ट्स पर सिप्स को लंबा इत्तजार करना पड़ता था उनको अनलोड करने में बहुत टाइम लगता था अब सित्या पूरी तरफ बदल चुकी है आज भारत शीप टरन एराउंड टाइम में दुनिया के कई विख्षित देशों से भी आगे निकल चुका है आज दुनिया भी ग्लोबल ट्रेड में भारत की भूमी का समझ रही है जी ट्वेंटी समीट के दौरान भारत ने मिडल इस्ट यूरोप एकनोमिक कोरिडोर के जीप प्रस्ताव पर सामत ही बनी वो इसी भावना का प्रमाण है ये कोरिडोर विख्षित भारत के निर्माण को बहुत बल देगा इससे हमारी कोस्टल एकनोमी को बड़ी ताकत मिलेगी हाल ही मैं मेरिटाइम अमरित काल वीजन भी लाँच किया गया विख्षित भारत के लिए हम अपनी समुद्री ताकत को कैसे ससक्त करेंगे इसमें इस लक्ष का रोड मैप है भारत को दुनिया की एक बड़ी मेरिटाइम पावर बनाने के लिए हम मेगा पोर्ट्स, शिप बिल्डिंग और सिप प्रेपेर क्रॉस्टर जैसे इंफ्रस्टरेक्टर बनाने पर जोड दे रहा है साथियों केरला में आज जिन तीन प्रोजेक्स का लोकारपन हुआ है उनसे मेरिटाइम सेक्टर बैड इस खेत्र की हिस्सेदारी और बड़ेगी नया ड्राइडॉक भारत का नेशनल प्राइड है इसके बनने से यहां बड़े जहाज बड़े वेसल तो आही सकते हैं साथ ही यहां शिप बिल्डिंग और शिप रिपे का काम भी संबव होगा इससे भारत की विदेशों पर निरबरता कम होगी और जो पैसा हम विदेश बेचते से वो देश में ही लगेगा इसके साथ यहाँ शिप बिल्डिंग, शिप रिपेर सेक्टर में नई स्किल्स पैदा होगी साथियों आज इंटरनेशनल शिप रिपेर फेसिलिटी का भी लोकारपन हुआ है इस प्रोजेक्ट से कोची भारत का और भारत एसिया का एक बड़ा शिप रिपेर सेंटर बनने बाला है हमने देखा हैं कि आएनेस विकरांद के निर्मान के दोरान किस प्रकार अनेक MSMIS को सपोर्ट मिला था अब जब शिप बिल्डिंग और रिपेर की इतनी बड़ी फेसिलिटी यहां बनी है तो इससे MSMIS का एक नया एको सिस्टिम बनेगा जो नया LPG इंपोर्ट टर्मिनल बना है इससे कोची, कोइमटूर, इरोड, सेलम, कालीकट, मदुराई और त्रीची में LPG की जरुरते पूरी होगी इससे इन इलाकों में इंडिस्ट्री और दूसरी एकोनोमिक डेवलप्मेंट को भी मदद मिलेगी और नए रोजगार भी बनेगे साथियों, कोची शिफ्यार आज आधुनिक और ग्रिन टेक्लोलोजी से लेज Made in India वेसल्स बनाने में भी अगरणी है कोची वाटर मेट्रो के लिए जो इलेक्ट्रिक वेसल्स बनाए गए है वो प्रसंस नहीं है अयोध्या, वाराशी, मत्हुरा और गोहाटी के लिए भी इलेक्ट्रिक हाइब्रीड पैसेंजर फेरीज का निर्मान यहीं हो रहा है यानि देश के शहरों में आदूनीक और ग्रीन वाटर कनेक्टिविटी में कोची शिप्यार की भूमी का एहम है मुझे बताया गया है कि हाल में आपने नौर्वे के लिए भी जीरो एमिशन इलेक्ट्रिक कारगो फेरीज डिलीवरी की है यहाँ हाइड्रोजन फ्यूल पर चलने वाले दुनिया के पहले फीडर कंट्रेनर वेशल के निर्मान पर भी काम चल रहा है यह मेक इन इंडिया मेक फर दे वर्ल्ड के हमारे वीजन को ससक्त करता है भारत को हाइड्रोजन फ्यूल आधारी ट्रांस्पोर्ट की तरफ ले जाने का जो हमारा मिशन है उसको कोची शिप्यार्ज और ससक्त कर रहा है मुझे विश्वास है कि बहुती जल्द स्वदेशी हाइड्रोजन फ्यूल रसेल फेरी भी देश को मिलेगी साथियों, ब्लू एकोनामी, पॉर्टलेट डेवलप्मेंट को और उसके करा हमारे मच्मारे भाई मेहनों की एक बहुत बड़ी भूमी का मैं इसमें देखता हूँ आज पी-एम मच्स संपदा योजरा से फिसिंग के लिए भी आधुनिक इंफ्रास्रक्टर बनाये जा रहा है केंद्र सरकार डीप सी फिसिंग के लिए मच्वारों को आधुनिक नाव देने के लिए सब्सीडी दे रही है किसानों की तरह ही मच्वारों को भी किसान क्रेडिट कार्ड की सुविदा दी गई है ऐसे प्रयासों की वज़े से बीते दस वर्षों में मच्छली उत्पादन और एक्सपोर्ट दोनों में कई गुना बडोत्री हुई है आज केंद्र सरकार सी फूर्ड प्रोसेसिंग में भारत की हिस्सेदारी को और बढ़ाने का प्रयास कर रही है इससे बविश्य में हमारे मच्वारे साथ्यों की आए भी बहुत बड़ी बुद्धी होगी उनका जीवन और आसान होगा करला का निरंतर तेज विकास हो इसी कामना के साथ नए प्रोजेक्ट की मैं फिर से एक बार आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ आप सभी को शुप कामना है धन्यवाद